पति ने पत्नी पर कुल्हाड़ी से हमला कर उतारा मौत के घाट। खबर कराहल से है, जहां बरगवा थाना के अंतर्गत आने वाले गढ़ला गांव निवासी महेश पटेलिया ने घरेलू विवाद के चलते मंगलवार की दरमियानी रात अपनी पत्नी दीपिका पटेलिया के सिर और गले में कुल्हाड़ी मारकर हत्या कर दी और घटना को अंजाम देकर मौके से फरार हो गया। घटना के थोड़ी देर बाद जैसे ही मायके वालों को पता लगा, तब जाकर उन्होंने पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए रात में ही जिला चिकित्सालय भिजवा दिया था। जब जाकर सुबह पोस्टमार्टम होकर बॉडी परिजनों को मिली सकी। मायके वालों ने पति सहित अन्य परिजनों पर भी दीपिका की हत्या की आशंका जताई है। वहीं आरोप लगाया है कि ससुराल वालों ने हमारे आने से पहले ही हत्या के सारे सबूत मिटाने की कोशिश की है। वहीं पुलिस अधीक्षक डॉक्टर राय सिंह नरवरिया भी मौके पर पहुंच गए। उन्होंने बताया कि मुख्य आरोपी महेश पटेलिया पर धारा 302 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और उसकी तलाश की जा रही है। मौके से कुछ साक्ष्य भी इकट्ठा किए गए हैं। वहीं जैसे जैसे विवेचना होगा, जो भी अन्य लोग इस वारदात में शामिल होंगे उन पर केस दर्ज किया जाएगा। संवाददाता अमित श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
क्या नाम है तुम्हारा?
जमुना।
जमुना जी क्या घटना हुई है ये यहाँ पे आज?
ये घटना हुई है सर, इसको कुल्हाड़ी से मारा गया। उसके बाद फिर पहले तो वैसे ही मारा गया, फिर कुल्हाड़ी से मारा गया, दौड़ा दौड़ा के मारा है इसको। और उसके बाद मार के फिर हमारे घर यूं भी नहीं बोला कि तुम्हारी सोरी को हमने ऐसा ऐसा हो गया, तुम जी आ जाओ। ना सूचना दी उनको, उन लोगों ने, जे लोगों ने पूरे ने कोई ने ऐसे नहीं बोला कि तुम्हारी छोरी का ऐसा हो गया। फिर भी हमें पूरे गांव जे आसपास ने कोई ने देखा होगा, उसने बोला सर कि तुम्हारी बच्ची को ऐसे ऐसे कर दिया आज।
मतलब तुम्हें फोन से सूचना प्राप्त हुई है किसी ने जाकर बोला?
वो दूसरे ने किए, घर के ने कोई नहीं, नहीं कैसे।
यानी किसी अन्य व्यक्ति ने तुम्हें फोन किया है?
हाँ, अन्य व्यक्ति ने किया है सर।
तो ये घटना कब की है?
यह घटना करीबन नौ बजे की,
कल कल की या आज की?
आज शाम को।
तो अभी पुलिस क्या कार्रवाई कर रही है इस पर?
पुलिस कार्रवाई कर रही है सर। सजा एक पे एक के ऊपर रखी है, उसमें पूरे शामिल है सर।
कि, कितने लोग शामिल हैं और उसमें?
यानी हाँ।
इसमें कितने लोग शामिल है, एक तो उसका पापा है और उसकी बहन है और उसकी वो दादी, वो उसकी माँ है।
हाँ। हाँ। अच्छा तीन लोग और हैं मतलब।
तीन लोग और है मैं शामिल इसमें।
हाँ क्या क्या नाम है उनके?
एक का नाम है महेश, उसके बाद वो सोमला, उसके बाद मीरा,
हाँ। हाँ। अच्छा।
सुमली।
अच्छा यानी कि आपको शक है कि इन लोगों ये लोग भी साथ हैं उनके?
हाँ, इन लोगों पे पूरे सके, पूरा सके।
अच्छा इन लोगों ने मिलके ही मारा है।
एक बार पहले सर हमारे घर भी आए थे, वो हमारी बेटी हमारे घर मेहमान आई, मेहमान आई तो वो उसका ससुर क्या कि हमको गाली दे गया कि मैं इसको बाल पकड़ के यहाँ से घीस के ले जाऊंगा।
हाँ। हाँ।
तब भी हमने कुछ कार्रवाई नहीं की, क्योंकि उसकी बहू है, उसने गलती करी होगी तो कह रहे होंगे, ऐसे करके हम चुप रहे।
हाँ।
आज तो उसने मारी दी, हमारा क्या बसा हमारे पास है सर। अब अब जो देखो हमें पूछा तक नहीं और उठा के लेके चल दिए उनने।
अच्छा।
और हम तो झेंबे से ही आके बैठे हैं सर, हैं? हमारा तो कोई रूल नहीं है सही में। एक तो मार दी ऊपर से, हमें पूछा भी नहीं।
तो अभी किसी को गिरफ्तार गिरफ्तार
और इसमें इसमें गिरफ्तार भी किसी को नहीं किया अभी,
अच्छा।
अभी पति कहाँ पर है इनके?
पता नहीं पड़ रहा है इसका, वो भाग गया मार के।
और घर के मौजूद हैं क्या? हाँ है ना भैया।
और जिन लोगों के नाम बता रही हो आप वो यहीं पे मौजूद हैं?
उनमें से पता नहीं कौन कौन है, मैं उधर गई भी नहीं, मैं मेरे घर से आई तब से यहाँ बैठी हूँ सर। उधर तो मैं मेरी बहन का मुंह तक नहीं देखा है मैंने आज तक, अभी नहीं देखा है।
अच्छा।
नारायण पटेलिया।
नारायण जी, क्या घटना हुई है ये यहाँ पर?
सर इनने पूरे ने मिलके मारा है मेरी बहन को।
यानी जो मरी है वो तुम्हारी बहन है। क्या नाम था उनका?
हाँ दीपिका।
आ, कौन सा गांव है ये?
गढ़ला।
क्या मतलब कैसे मारा, किस पे शक है, क्या हुआ था?
सर इनने मतलब पूरे पोस्टमार्टम हुआ ना, जब देखा तो पूरे शरीर में चोट है, बजा बजा के मारा है सर।
यानी निशान है शरीर पर, यानी दौड़ा दौड़ा कर मारा गया है।
हाँ। हाँ सर, कुल्हाड़ी से काट कर मारा गया।
तो अभी पुलिस क्या कार्रवाई कर रही है?
पुलिस आई थी, केस लिखवा दिया सर।
हाल तक किसी को पकड़ा भी
कौन पर केस,
हाँ,
किसी को गिरफ्तार किया है क्या?
नहीं।
हमने हमको पूछा कि कौन था इसका पति, बताया तो पति का नाम एक का किया सर, दूसरे का नहीं लिखा।
पुण्य भाई, क्या घटना है ये, क्या बताना चाहती हो?
सर इन लोगों ने मिलके कुल्हाड़ी दे दे के मारी जबरदस्ती।
सर ये आज क्या सर घटना यहाँ घट गई है सर गढ़ला गांव में आज?
ये रात्रि की लगभग नौ साढ़े नौ बजे की बात है। इसमें मृतका को जो है उसके पति ने ही कुल्हाड़ी से मारा है बार करके और यहाँ उसके परिवारजन रहते हैं। उसकी मृतका की जो जेठानी है उसने भी बीच बचाव किया, लेकिन आरोपी जो है कुल्हाड़ी से वार करता रहा और इसके बाद उसको भी मारने के लिए प्रयास किया और उसके बाद भाग गया है। और अभी पीएम करा के उसका डेड बॉडी का फ्यूनरल हुआ है और आरोपी की हम लोग जो है दबिश करके पता कर रहे हैं, उसकी शीघ्र गिरफ्तारी की जाएगी।
आ, कुछ सर परिजन ये कह रहे हैं कि साक्ष्य मिटा दिए गए हैं, लीपा पोती कर दी गई है और जो और भी लोग शामिल हैं सर, ऐसा वो शक उन पर जाहिर कर रहे हैं सर।
नहीं, इनकी शादी दस दस बारह साल पहले हुई थी और तब से कोई अभी तक पुलिस को इन्होंने इंटीमेट नहीं किया है और जो भी इसमें एविडेंस आएगी, जो भी उनके बयान होंगे, उसके आधार पर पुलिस इन्वेस्टिगेशन में शामिल करके कार्रवाई करेगी।
क्या घटना सर आज ये गढ़ला गांव में घटित हो गई है सर?
घटना यह है सर, घटना कल करीब रात के नौ साढ़े नौ बजे की है, जहां हमें रात को लगभग साढ़े ग्यारह बजे सूचना मिली। इसके मृतिका के भाई जब थाने पहुंचे तो हमें सूचना मिली कि मृतिका का नाम है दीपिका, दीपिका के पति महेश पटेलिया पटेलिया उसकी कुल्हाड़ी मारकर सिर में कई बार करे, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई।
तो अभी सर क्या एफआईआर हो चुकी है सर इस मामले में?
एफआईआर उसमें रात को ही करा दी थी, तीन सौ दो में एफआईआर हुई है आरोपी के खिलाफ।
आ, कितने, क्या एक ही व्यक्ति के?
इसमें इसमें हाँ मौके जो फरियादी ने बोला था उसके हिसाब से एक ही आरोपी के खिलाफ तीन सौ दो कायम हुई है।
अभी सर कुछ लोग बता रहे हैं कि इसमें घर वाले भी शामिल हैं, ससुर भी वहाँ से फरार बना हुआ है।
अभी इसमें बयान लिए जाएंगे, इसमें जैसे बयानों के आधार पर जो भी साक्ष्य मिलेंगे आरोपी को बढ़ाए जाएंगे। और
आ, हत्या में सर प्रयोग की गई कुल्हाड़ी सर बरामद हुई है नहीं?
कुल्हाड़ी नहीं, आरोपी घटना से के बाद से ही लगा फरार बना हुआ है, जो अभी तक गिरफ्तार हो नहीं पाया है। जैसे गिरफ्तार होगा कुल्हाड़ी उसके पास है।
अभी सर पोस्टमार्टम कहाँ करवाया गया था मृतक?
पोस्टमार्टम बॉडी रात को ही भिजवा दी थी श्योपुर, तो श्योपुर में सुबह पीएम हो गया था, तो पीएम के बाद बॉडी मिल गई थी, तो अभी अंतिम संस्कार भी हो गया है। बाकी।